देखिए <clears throat> combination of cells में दो प्रकार से आप कंबाइन करना सीख गए, बाद में बात कर लेना, दो प्रकार से कंबाइन करना सीख गए। पहला था सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज में हमने कहा था कि हर एक सेल के नेगेटिव टर्मिनल को दूसरे सेल के पॉजिटिव से जोड़ते हैं और उसमें ईएमएफ बढ़ जाता है, कई गुना बढ़ जाता है, जितनी सेल लगाओगे उतने ही गुना ईएमएफ बढ़ जाएगा। और करंट की वैल्यू कम होगी या ज़्यादा होगी किस पर डिपेंड कर रहा था? Internal resistance of the cell पर। दो केसेस बताए थे हमने, ठीक है। Parallel में बताया गया था कि भाई आप Parallel में जोड़ते हो तो ईएमएफ तो वही रहेगा जो एक सेल का है, ठीक है, लेकिन करंट वहाँ पर भी डिपेंड करता है कि इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होगा। अब हम मिक्स ग्रुपिंग की बात करते हैं, मतलब सीरीज और Parallel दोनों मिला करके जोड़ते हैं। अब ज़रा समझिएगा, अब चूंकि यहाँ पर जो ग्रुपिंग बनाएंगे उसमें इंटरनल रेजिस्टेंस दिखाएंगे नहीं हम, क्योंकि वैसे भी डायग्राम बड़ा बढ़िया हम बनाते हैं और, और घटिया टाइप बन जाएगा। कोशिश कर रहे हैं, देखिए जैसे हमने कहा एक सेल ये है, दूसरी सेल ये है, तीसरी सेल ये है, इस प्रकार से एन सेल्स जुड़ी हुई हैं। कितनी सेल्स हैं ये? यहाँ पर ऐसे। तो कुछ लोग बिल्कुल ऐसे ही फ्री हैंड बनाते हैं और राइटिंग अच्छी बन जाती है, यहाँ रुक रुक के बनाओ तब घटिया बनती है। ये एन सेल्स जुड़ी हुई हैं, ठीक है, और ये ऐसे लास्ट सेल हो गई अगर के एन सेल, और इन सब का जो इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, ये एन सेल्स हैं, यानी कि एन सेल्स यहाँ पर जुड़ी हुई हैं, एन सेल्स जुड़ी हुई हैं एक ब्रांच में, ठीक है। और हर सेल का ईएमएफ कितना है, ई। अब हर जगह ई नहीं शो करेंगे, हर सेल का ईएमएफ कितना है, ई। अब बताइए अगर एन सेल जुड़ी हुई हैं इस ब्रांच में, तो इस ब्रांच में नेट ईएमएफ कितना होगा, एन ई। तो net EMF in one branch, net EMF in one branch कितना होगा, एन ई, ठीक है। इसी प्रकार से एक और ब्रांच ऐसे रही होगी, ऐसे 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 ऐसे, इसी प्रकार से ये ऐसे ये ब्रांच रही होगी, ठीक है। इस प्रकार से एम ब्रांचेज आ गई, और भी बहुत सारी हैं, यहाँ एम ब्रांचेज यहाँ पर लगी हुई हैं। हम्म, अच्छा, इसमें वो सीधी लाइन दिखाई पड़ रही है ना, पहली बार कुछ तो थोड़ा टेढ़ी है, ज़्यादा नहीं टेढ़ी है। और ये एम हमने लगा दी, एक सेल, दो सेल और बहुत सारी सेल्स हैं, इस प्रकार से एन सेल्स लगी हुई हैं, ठीक है। यानी यहाँ कितनी ब्रांचेज हैं, एम ब्रांचेज हैं, एम ब्रांचेज हैं। अच्छा, हर एक सेल का ईएमएफ, इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, स्मॉल are. तो अब बताइए internal resistance in one branch कितना होगा, internal resistance in one branch, एक ब्रांच में होगा एन आर, ठीक है। इस प्रकार से हर एक ब्रांच का एन आर हो जाएगा। और कितनी ब्रांचेज हैं, एम ब्रांचेज हैं। इन सबने मिल करके इस प्रकार से सबको एक जगह हमने जोड़ दिया। अच्छा, इसी प्रकार से ये यहाँ पर कहीं जोड़ दो, ठीक है, यानी ये ए बी के बीच में ये सेल्स जुड़ी हुई है। अब बताइए, एक ब्रांच का ई एम एफ एन ई है तो कुल ब्रांचेज एम है, तो total E M F of the circuit कितना होगा? Total E M F of the circuit कितना होगा? Total E M F, E M F of the circuit क्या बता रहे हो, कितना होगा? एम से क्या मतलब भाई साहब है, जो एक ब्रांच का होगा वही पूरे सर्किट का होगा। हमने क्या कहा था, Parallel कॉम्बिनेशन हो गया ना भाई। ये पूरी ब्रांच एन ई है, ये एन ई है, ये एन ई है, तो एन ई तो रहेगा, तो ये एन ई हो गया, ठीक है। अच्छा, और ये सब मिल करके एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में करंट भेज रहे हैं। ये सब मिल करके एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर है, उसमें करंट फ्लो करा रहे हैं, ठीक है। अब आपको पहले तो करंट निकालने के लिए पूरे सर्किट का इंटर रेजिस्टेंस चाहिए, ठीक है। अब देखिए total resistance, total internal resistance एक ब्रांच का कितना है, एन आर, और कितनी ब्रांचेज हैं, एम ब्रांचेज हैं। तो अगर मैं मान लूँ कि let R one be the total internal resistance, internal resistance, अगर मैं मान लूँ कि टोटल जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो कितना है, आर वन है, तो चूँकि देखिए इस ब्रांच का कितना है एन आर, इस ब्रांच का कितना है एन आर, इसका एन आर है, और सब ब्रांचेज का एम जुड़ी हुई है, Parallel में है, तो यहाँ पर Parallel कॉम्बिनेशन का लगेगा ना formula, one upon R one is equal to one upon N R plus one upon N R कितनी बार, टू एम टाइम्स, तो ये कितना हो जाएगा एम अपान एन आर। तो आर वन की वैल्यू कितनी हो गई, एन आर अपान एम, यानी कि इस पूरे सेल का जो टोटल इंटरनल रेजिस्टेंस कितना हो गया, एन आर प्लस एम। अच्छा, इस पूरे इंटरनल के साथ ये भाई साहब कायम जुड़े हुए हैं सीरीज में, तो total resistance of the circuit अगर निकालेंगे, total resistance of the circuit, तो कितना होगा, आर वन प्लस आर, यही तो होगा ना। प्रैक्टिकली समझ में बात आ रही नहीं आ रही है। आर वन बोले तो एन आर प्लस अपान एम और आर बोले तो आर, तो ये कितना आएगा, ये आएगा N R plus M R upon M. ये total internal sorry sorry total resistance of the circuit निकल के आया, ठीक है, नोट करिए इसको। अब देखिए, अब आपको टोटल रेजिस्टेंस तो निकल आया, टोटल ईएमएफ निकल आया, तो अगर हम करंट इन द सर्किट निकालें कि what is the current in the circuit, current in the circuit, तो I is equal to क्या होगा, total EMF N E upon total resistance, ये है N R plus M capital R और अपान एम कहाँ जाएगा, ऊपर, तो ये आएगा एम इंटू ई। ये टोटल रेजिस्टेंस निकल आया, ठीक है, सॉरी टोटल करंट निकल आई सर्किट में, ठीक है। अब एक लफड़ा यहाँ पर ये आता है कि भाई करंट को मिनिमम करंट निकालने कोई मतलब नहीं है, आपको मिनिमम करंट चाहिए तो एक और सेल ना लगाओ, मिल गई मिनिमम करंट, एक मरगिल्ली से लगा दो, कहीं कोई कूड़ेदान फेंक आई उठा लो, सेल आया मैं सेल लगा दिया, यानी करंट नहीं फ्लो नहीं, बोले हमको ऐसी ही चाहिए क्योंकि हमको मिनिमम करंट चाहिए। अब पता नहीं कराता होगा, फिलहाल हमारे यहाँ तो नहीं कराता है वो, आजकल तो सेल बहुत पता नहीं कैसे होते हैं। तो यहाँ पर मैक्सिमम करंट के केस में एक टेक्निकल, टेक्निकल मतलब टेक्निक लगानी पड़ेगी for maximum current, for maximum current. क्योंकि हमारा जो एम ये है कि हम सेल को क्यों लगाते हैं बहुत सारी सेल, क्योंकि करंट को या वोल्टेज को हम मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, हमको ज़्यादा करंट चाहिए, ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, वरना काम तो हम एसी वाले रिमोट, रिमोट वाला जो सेल उसी से चला ले आएँगे, ठीक है। कहें जरा मोटर चलानी है, जरा सेल्फ स्टार्टर लगाओ एसी वाला, नहीं, नहीं स्टार्ट हुआ उसने। देखो ध्यान से, मैक्सिमम करंट के लिए ये जो डिनोमिनेटर है वो, वो कैसा होना चाहिए, मिनिमम। अब इसको मिनिमम करे की तरह हम क्या कर दें, इसको जीरो कर दें, मैं मिनिमम जीरो ही हो सकता है। तो यहाँ पर थोड़ी टेक्निक लगानी पड़ी, ठीक है, इसको नोट कर लिया ना। अब यहाँ थोड़ी टेक्निक लगाने के लिए थोड़ा मैथमेटिकल कंसेप्ट यूज़ करना पड़ेगा। नहीं, बायोलॉजी वाले भी उतनी मैथ आती है। देखिए जो N R plus M R है, अगर मैं इसको under root N R minus under root M R का होल स्क्वायर लिख दूं तो इसको ओपन करेंगे यही तो आएगा भाई A square plus B square. तो जब ए स्क्वायर करोगे तो इसका स्क्वायर करोगे रूट हट जाएगा, एन आर आ जाएगा, प्लस इसका स्क्वायर करोगे तो ये कैपिटल आर है, ठीक है। लेकिन जब इसको ओपन करोगे तो माइनस का टू ए बी भी तो आएगा ना, एक्स्ट्रा टर्म आ जाएगा ना, तो इसको प्लस का टू कर दें, under root M N R R लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना इसको। इसको मिनिमम होने के लिए इसको मिनिमम हम कर सकते हैं, क्योंकि इसकी मिनिमम वैल्यू हमको मालूम है। मतलब for minimum N R plus M R, this should be minimum. Under root N R minus root M R whole square should be minimum. समझ में आई बात नहीं आई? अभी हम बता रहे हैं मिनिमम। भाई देखिए, अगर ये चीज़ मिनिमम हो जाएगी तो इसका जो रिजल्ट मिलेगा वो भी तो मिनिमम होगा। अच्छा ये बताइए, इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है? जीरो। जीरो ही हो सकती है, कि कोई चीज़ अगर होल स्क्वायर में है तो निगेटिव तो हो नहीं सकती, तो मिनिमम कितनी वैल्यू हो जाएगी? Zero. That is under root N R minus under root M R कितना होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। तो यहाँ पर हम क्या निकालें, हम यहाँ से इंटरनल रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल लेते हैं। निकालो वैल्यू क्या निकलेगी, यानी root N R is equal to root M R, squaring कर दो तो एन आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी? एम आर। तो जहाँ आर है वहाँ क्या होगा? M capital R upon N. यानी कि अगर आपको मैक्सिमम करंट चाहिए उसमें मिक्स कॉम्बिनेशन में, तो ये इंटरनल रेजिस्टेंस होना चाहिए। भाई देखिए, मेन दिक्कत कौन क्रिएट कर रहा है? ये सेल जो, जो करंट दे रही है, करंट भी दे रही है और बदतमीजी भी कर रही है, ठीक है। मतलब उसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है ना, उसी को हमको मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। वो ये बड़ी है टी शर्ट, तुम देख रहे हो तो बड़ी है, वो मेरी ही लेकिन है, हाँ नहीं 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 है <laughs> वो अलग की बात है, नोट कर लिए। तो ये आपकी कंडीशन हो गई। अच्छा, अगर हम कहें वैल्यू कितनी होगी, आई मैक्सिमम होगी कितनी, तो हमने कहा भाई ये आर होना चाहिए और आई मैक्सिमम वैल्यू होनी कितनी चाहिए, तो आएगी M N E upon N, small R को क्या लिखेंगे, M capital R upon N plus M R. N N cut गया तो आ गया M N E upon two M R, M M cancel हो गया तो half N E upon R. तो इतनी आपको मैक्सिमम करंट मिलेगी, ठीक है। यानी ये भी डिपेंड किस पर कर रही है, number of cells in the series, जो सीरीज में लगी थी, Parallel से कोई मतलब नहीं आया, ठीक है। तो ये आपका कंसेप्ट है।